असलाम अरेकों मीविड़ कैसे हैं आप सब अमीद करती ही हूँ आप सब टीक होंगे आप सब का व्यलकम हमारे छेपला कॉअब फड़ा। में सब गैसे क έναरे चैनल ता है कंबिक होदे चाहिए fiquei wish a la pig M और बच्चे एसे होते हैं जो डवाइ बच्चे बच्छे नहीं होते हैं जो द्वाइं को जबन। लानी पड़ती है लोगी ओबनें अब ऑफ बार्वी में रेुप साहते है कि अब लेकर ही त disposосто है वार्विकी काथ एक बेचे में तो एक अजा थािकिनि उसे थे और बगुने वाजानी में ही अकुड़ पर से मिने यह कुछ के दिखे कर जाया ऐए की अर्व मिर्चाने में ने टाल दी और मिक्स मसाला है. टो मैं ने ड booked मिक्स मसाला है. इसी हम हल्दी, भुना ओनि तो ऐत था कोड़िए, और नमक सबमें मुक्स मासाले में न नमक स्पाघाद का अशलम एधाद है ताके तोड़ा सा मिर्चो का जायका भी आ जाए तो बस दीमी आंच पे मैं इन्हें पकाऊंगी और डखना जो है मैं इस पर डख दूंगी और हलकी आंच पे इसको पकने दूंगी और ये जो है बन गए है बस बहुत ही कम टाइम में ये पक जाते है तो अभी खाना खाके मैं नीचे आई हूँ और बच्चो के कपड़े में प्रेस कर लिए तो उनके कपड़े प्रेस कर लिए आप उनको में तयार करूंगी और पे जो है मैं अपने बागी काम करूंगी तो बच्चे टॉइशन चले गए और अबुलहसन भी तोड़ा सा खेल लेगा तो फिर मैं इसको सुला लूंगी और अबुलहसन को मैंने सुला दिया है अब असर का टाइम हो रहा है तो मैं असर की नमाज सदा करूंगी और असर का टाइम बहुत जल्दी निकलता है तो मारिफ का टाइम हो गया है और बच्चे भी आ गये है तो बच्चों के लिए मैं कुछ ना कुछ बना के रखती हूं कि यह टूशन से जब आते हैं तो इनको बूख लगती है और यह खाना मांगते है तो इनके लिए मैं कुछ ना कुछ बना के रखती हूं और जिस दिन मैं कुछ नहीं बनाती तो पर इनके लिए बाहर से पापा और बेस्किट वाइरा में आके रख लेती है और अभी मैं रात के खाने की तैयारी कर रही हूं तो रात के खाने में आज बनाऊंगी फिश फिश को मैंने सुबा से मसाला लगा के रखा था और मेरे हजबन का मूड हो रहा था कि कोईलो पे फिश बना ली जाए तो पिर हमने लग लिया जला ली और अब फूदी बैटके इसको सेक रहे हैं थोड़ा थोड़ा ओयल लगा के तो इसको सेक रहे हैं तो फ्राइ फिश से ज्यादा यूनीक टेस्ट आ रहा था और बहुत ही अच्छा टेस्ट था इसका और गोश्ट भी इसका बिलकुल गल चुका था अंदर तो इसका जाएका बहुत ही ज्यादा पसंद आया तो बस बच्चे सो गए हैं और यही तक तब मेरा आज का व्लोग तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें मिलते हैं पर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल लखें दौा में आद रखें